इस पीली चीज़ से आपके गुड़हल के पौधे पर लंबे समय तक फूल आते रहेंगे। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपके गुड़हल के पौधे पर mealybugs नामक कीड़ा लग चुका है तो इस कीड़े से छुटकारा पाने के लिए मैं ये तरीका लेकर आया हूँ। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूँ आखिर में यह पीली चीज़ क्या है, कैसा काम करती है, क्या इसके फ़ायदे हैं, वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में पूरा कंप्लीट प्रोसेस जानेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे Indian beauty garden YouTube channel पर। आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सामने रखे हुए इस गुड़हल के पौधे पर आपको कुछ ऐसे कीड़े नज़र आ रहे होंगे जिन कीड़ों को mealybugs के नाम से जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, यही वो कीड़े हैं जिनको mealybugs के नाम से जाना जाता है। और शायद आपको ये नहीं पता है कि अगर किसी पौधे पर यह कीड़े लग जाते हैं तो उस पौधे को ये पूरे तरीके से ख़राब कर देते हैं। जैसे कि हम बात करें इस गुड़हल के पौधे की, तो दोस्तों इस गुड़हल के पौधे पर फूल और कलियां काफ़ी ज़्यादा आए हुए हैं और इसी के साथ हमारे इस पौधे पर ये सफ़ेद रंग के mealybugs भी लग चुके हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर हम इन मेहलीबग्सों का सही समय पर उपाय ना करें तो ये हमारे पौधे को तो ख़राब करते ही करते हैं। इसी के साथ हमारे पौधे पर जो कलियां आ जाती हैं वो कलियां फूल में भी नहीं बदल पाती हैं, क्योंकि दोस्तों जब तक हमारे पौधे पर mealybugs रहेंगे तो वो हमारे पौधे पर उन कलियों को फूल में नहीं बदलने देंगे, क्योंकि वो कलियों पर उस तरीके से अटैक करते हैं कि उन कलियों में जो रस होता है उस सभी को वो चूस लेते हैं। इसी वजह से दोस्तों हमारे पौधे पर जो कलियां होती हैं वो पीली पड़ जाती हैं और पीली पड़कर फूल बनने से पहले ही वो गिर जाती हैं। इसीलिए दोस्तों हमको ये तो ध्यान रखना है कि हमारे पौधे पर कहीं mealybugs तो नहीं लगे हैं। अगर लगे हैं तो उनका सही समय पर उपाय करें जिससे वो हमारे पौधे पर किसी भी तरह का अटैक ना कर सकें। तो चलिए दोस्तों, अब हम बात करेंगे कि इन मेहलीबग्सों को ख़त्म करने के लिए कौन सा उपाय है। आखिर में मैं कौन सी चीज़ आपको बताने वाला था, ये पीली चीज़ क्या है, कैसा काम करती है, आइए जानते हैं। दोस्तों सामने आप इस चम्मच में देख पा रहे होंगे, यहाँ पर मैंने एक चम्मच में हल्दी पाउडर लिया हुआ है और इसी हल्दी पाउडर के इस्तेमाल से हम अपने गुड़हल के पौधे से इन मेहलीबग्सों को ख़त्म करेंगे। और कैसे ख़त्म करेंगे हम अपने पौधे से उन मेहलीबग्सों को, वो सारी चीज़ें अब हम जानेंगे।
तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, सामने मैंने एक तो हल्दी पाउडर लिया हुआ है, आप देख ही पा रहे होंगे। और इसके अलावा दोस्तों मैंने यहाँ पर एक स्प्रे बोतल में आधा लीटर पानी भी ले लिया है और आधा लीटर पानी में एक चम्मच हल्दी पाउडर भी मैंने डाल दिया है। डालने के बाद में दोस्तों ये हमको अच्छे तरीके से घोल देना है और घोलने के बाद में इसका स्प्रे हमको अपने गुड़हल के पौधे पर कर देना है। और ध्यान रखें दोस्तों, स्प्रे आपको ऐसे करना है जिस जगह पर आपको mealybugs नज़र आ रहे हों उसी जगह पर आपको अच्छे तरीके से करना है, जिससे आपके पौधे से mealybugs अच्छे तरीके से ख़त्म हो जाएं। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हल्दी पाउडर का स्प्रे हम अपने गुड़हल के पौधे पर महीने में तीन बार कर देंगे तो सिर्फ एक ही महीने में हमारे पौधे से ये mealybugs बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। क्योंकि दोस्तों हल्दी पाउडर एक ऐसा पाउडर है, ये एक ऐसा fertilizer माना गया है गुड़हल के पौधे के लिए, जिससे हम गुड़हल के पौधे पर लगे हुए mealybugs नामक कीड़ों से बिल्कुल आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आप लोग इस छोटे से काम को ज़रूर कर पाएंगे और अपने पौधे से इन mealybugs नामक कीड़ों को भी ख़त्म कर पाएंगे। तो आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें वीडियो कैसी लगी। और दोस्तों आप लोगों ने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे मेरी आने वाली नई नई वीडियो का आनंद आप भी ले सकें। फिर मिलूँगा आपसे मैं किसी नई वीडियो के साथ। Thank you.